दोस्तों, इस साल आपके सिलेबस में एक बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक दे दिया, Judith Shakespeare. अब मैं इसको कंफ्यूजिंग क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि काफी सारे बच्चों को इसका टेक्स्ट ही नहीं मिलता कि ये Judith Shakespeare क्या है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये Virginia woolf का एक वर्क है the Room of One's Own, जिसको मैं एक छोटी सी वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुका हूं, उसका चैप्टर 3 है। अब बीच में से कोई चैप्टर दे दिया, वो आपको पढ़ना है Judith Shakespeare कौन है, कौन सा कैरेक्टर है और कैसे इसको डेवलप किया है Virginia woolf ने। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Judith Shakespeare जो है एक ऐसा कैरेक्टर है जिसे Virginia woolf ने अपनी खुद की इमेजिनेशन से बनाया है कि मान लो विलियम शेक्सपियर की अगर कोई बहन होती तो कैसा होता। पहले भी मैं एक वीडियो में इसके बारे में डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि इसमें Virginia woolf ने क्या बात की है। उनका एक वर्क है the Room of One's Own, आपने नाम सुना होगा, ये उसी का पार्ट है। अगर आप उसके चैप्टर 3 में चले जाओगे, अगर आप कंफ्यूज हो जाओ तो आपको चैप्टर 3 के अंदर इसका टेक्स्ट मिल जाए। अब चैप्टर 3 को हम डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले दो चैप्टर्स के अंदर Virginia woolf ने क्या बोला हमें नहीं पता, लेकिन थर्ड वाले चैप्टर में वो एलिजाबेथन एज में पहुंच जाती है। एलिजाबेथन एज वो टाइम था जिसे इंग्लिश लिटरेचर की गोल्डन एज कहा जाता है। इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी टाइम था कि हर कोई कुछ ना कुछ उस वक्त लिख रहा था। मतलब चाहे एक सॉन्ग हो, एक सोनेट हो, कुछ भी हो, कोई ना कोई कुछ ना कुछ लिख रहा था। इवन पॉलिटिशियंस भी कुछ ना कुछ लिख रहे थे। लेकिन कितने ताजुब की बात है कि एक वुमेन, एक वुमेन ऐसी नहीं थी जो उस टाइम पर अपना कुछ ओरिजिनल प्रोड्यूस कर सके। कितनी अजीब बात है ना कि किसी वुमेन ने कुछ नहीं लिखा उस टाइम पर। ये वही गोल्डन एज थी जिस एज में आदमी अपनी औरतों को मारते थे और माँ बाप शादियों के नाम पर अपनी बेटियों का सौदा करते थे। लेकिन जब आप शेक्सपियर के ड्रामा में वुमेन के कैरेक्टर देखोगे, Lady Macbeth, Desdemona, Antony and Cleopatra में क्लियोपेट्रा का कैरेक्टर, तो आपको कहीं से भी ये दबाए हुए कैरेक्टर्स नहीं लगेंगे। ऐसा लगेगा जैसे ये अपने आदमियों पे सीधे कंट्रोल कर रही है ये औरतें। लेकिन Virginia woolf यहाँ पर क्या बोलती है कि उस टाइम की हिस्ट्री को मैं पढ़ती हूँ किसके ज़रिए, कौन से हिस्टोरियन की बुक से, जॉर्ज मैकाले ट्रेवेलियन, इनकी बुक में से ये हिस्ट्री को पढ़ती है। इनकी हिस्ट्री की बुक पढ़कर इनको लगता है कि इंग्लैंड में उस वक्त लड़कियों की शादी 16 साल की उम्र में ही हो जाती थी। और Virginia woolf यहाँ पर कहती हैं कि 16 साल की एज में मैं हार्डली इमेजिन कर सकती हूँ कि 16 साल की एज में कोई लड़की अपनी प्राइवेट डायरी रखकर कुछ लिखेगी और शेक्सपियर के बराबर ड्रामेटिस्ट बन सकेगी। मान लो शेक्सपियर की अगर कोई बहन होती, यहाँ पर वो बोलती है कि Judith Shakespeare जो उन्हीं के माँ बाप की बेटी होती, जैसे शेक्सपियर पैदा हुए थे वैसे ही पैदा होती, लेकिन जब शेक्सपियर स्कूल जाता तो शायद उसे घर पर रहने के लिए बोला जाता। जब शेक्सपियर हंटिंग के लिए जाता, वहीं उसकी इक्वली टैलेंटेड बहन को घर पर रहकर कपड़े धोने का काम दिया जाता या लपेटने का काम दिया जाता। जब शेक्सपियर अपने घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को छोड़कर अपने बीवी बच्चों को स्ट्रेटफोर्ड में छोड़कर लंदन भाग गया एक्टर बनने के लिए, वहीं उसकी बहन Judith Shakespeare उस पर शादी करने के लिए दबाव डाला जाता।
Virginia बोलती है, वो भी शेक्सपियर के लेवल की जीनियस होती, लेकिन वो बेसिक एजुकेशन उसे मिल ही नहीं पाई जो उसके भाई को मिली। तो Virginia Judith Shakespeare को एक सिंबल की तरह यूज़ करती है, सिंबल की तरह कि फीमेल्स भी टैलेंटेड होती है, लेकिन उन्हें मौका ही नहीं मिलता कि वो अपना टैलेंट दिखा सके। मेंटल फ्रीडम तो ज़रूरी है ही, लेकिन साथ के साथ ज़्यादा ज़रूरी है फाइनेंशियल फ्रीडम। हालांकि जूडिथ की फैमिली इतनी क्रूअल तो थी नहीं जो बेवजह उसे मारे पीटे, लेकिन बस जूडिथ शादी नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी शादी करने के लिए। वो शादी से बचने के लिए अपना घर छोड़कर लंदन भाग गई अपने भाई की तरह। थिएटर्स में जाकर काम मांगा तो लोगों ने उसका मजाक बनाना शुरू कर दिया कि औरत होकर एक्टिंग करोगी, एक्टिंग औरतों के लिए नहीं बनी है। अब आज सुनने में थोड़ा ऑड लगता है, अजीब लगता है, लेकिन उस टाइम पर वुमेन एक्टर्स नहीं होती थी। उस टाइम पर सारे रोल्स आदमी करते थे, औरतों के भी। अब उन्हीं लोगों में से एक एक्टर मैनेजर था जिसको उस पर दया आ गई और उसे अपने साथ ले गया। उसने उसे सेक्सुअली असॉल्ट किया, मतलब सेक्सुअल रिलेशंस बनाए, उसे प्रेग्नेंट कर दिया। अब फिर उसकी बची कुछ उम्मीद थी राइटर बनने की, सक्सेसफुल होने की, वो भी ख़त्म हो गई। और आखिर उसने क्या किया, उसके पास एक ही ऑप्शन बचा था, उसने खुद सुसाइड कर ली। तो यहीं पर इसकी कहानी ख़त्म हो जाती, लेकिन एनालिसिस अभी बाकी है। भले ही उसका भाई शेक्सपियर इतनी फेम बटोरता जा रहा था जहाँ पर उसकी बहन की डेथ हो गई, हालांकि रियलिटी में ऐसा कोई भी कैरेक्टर नहीं है, Virginia woolf बोलती है ऐसा कोई भी कैरेक्टर रियलिटी में तो नहीं है, लेकिन क्या उस वक्त दूसरी औरतों की कंडीशन ऐसी नहीं थी एलिजाबेथन एज में? क्या वहाँ पर ऐसी औरतें नहीं थी जिनको विच क्राफ्ट के लिए जला दिया गया जिंदा? क्या इतनी सारी औरतों में से एक भी औरत नहीं थी जो अपने आप को टैलेंटेड प्रूव कर सकती थी कुछ लिखकर? यहीं पर वो बोलती है अपनी फेमस लाइन कि हिस्ट्री में ये अनोनिमस जो वर्ड है ना, A N O N Y M O U S, ये वुमेन के लिए ही है। वो इमेजिन करती है कि जूडिथ अगर जिंदा बच भी जाती, Judith Shakespeare जिंदा बच भी जाती और अपना कुछ लिख भी लेती, तो उसके लिटरेचर को ट्विस्ट कर दिया जाता या फिर डिफॉर्म कर दिया जाता कि तुम ऐसे मत छापो, वैसे मत छापो, या फिर वो अपना नाम बदलकर किसी आदमी का नाम रख लेती, तब शायद लोग उसे पढ़ते, सीरियसली लेते, क्योंकि फीमेल जेंडर के लिए फेम पाना उतना ईजी नहीं है, नेचुरल नहीं है जितना मेल्स के लिए है। औरतों को राइटर बनने के लिए सही समय का इंतज़ार करना पड़ता है, Virginia woolf बोलती हैं। वुमेन राइटर्स के लिए लिखना मेल राइटर्स से मुश्किल इसलिए हो जाता है क्योंकि वो एक डिस्टर्ब स्टेट ऑफ माइंड में रहती है, मतलब डिस्टर्ब स्टेट ऑफ माइंड में लिखती है, पचासों बातें चलती हैं उनके दिमाग में। शेक्सपियर जब किंग लियर लिखने बैठे होंगे तो उनके दिमाग में इतना प्रेशर नहीं रहा होगा, हालांकि हम जानते नहीं हैं कि उस वक्त उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा। Virginia woolf बोलती है कि मैं सिर्फ अंदाज़ा लगा रही हूँ कि आज जब मॉडर्न कन्फेशनल पोइट्री में पढ़ती हूँ तो पढ़कर पता लगता है कि राइटर जब लिखते वक्त ज़रा सी भी डिस्टर्बेंस फील करता है ना, मतलब डिस्ट्रक्शन होता है उसको, तो उसका सीधा असर उसके वर्क पर पड़ता है, उसके काम पर पड़ता है।
औरत की लाइफ तो इन सब डिस्ट्रक्शन से, डिस्टर्बेंस से भरी पड़ी है, प्रेशर से भरी पड़ी। तो आप सोचो उसके लिए कितना मुश्किल होगा लिखना। यहाँ पर वर्जीनिया दो यूनिवर्सिटीज़ के कॉलेजेस के नाम लेती है, न्यूनहम और गर्टन। उन कॉलेजेस में जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना साइकोलॉजी, उनको कहती है कि पता लगाओ कि एक आर्टिस्ट पर इस तरह की डिस्करेजमेंट का क्या असर होता है जब वो लिखता है तो, और खुद को एक आर्टिस्ट कैसे तैयार करे, खुद को कैसे नरिश करे कि इन सब डिस्ट्रैक्शंस के साथ में भी वो एक अच्छा लिटरेचर लिख सके बिना डिस्ट्रैक्ट हुए। यहाँ पर वो एक कैरेक्टर का और नाम लेती है, ऑस्कर ब्राउनिंग। जैसे ऑस्कर ब्राउनिंग नाम के एक टीचर थे, वुमेन कॉलेज में पढ़ाते थे। वो ऐसा मानते थे कि अच्छी खासी पढ़ी लिखी वुमेन भी बेकार से बेकार आदमी से तो कम ही होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आदमी खुद को बेटर मानता है। यहाँ पर Virginia woolf बोलती है कि आदमी खुद को बेटर मानता है, औरतें भी आदमी को बेटर मानती है, इसलिए किसी भी मामले में वो अपनी राय प्रकट नहीं करती, राय रखती नहीं है। यहाँ पर Virginia woolf एक सवाल पूछ रही है, मतलब फर्मली एक सवाल पूछ रही है कि अपनी राय क्यों नहीं रखते? तुमसे सबसे बड़ी गलती ये हुई है कि तुमने अपनी राय नहीं रखी हिस्ट्री में कभी भी, और अपनी राय न रखकर खुद को हिस्ट्री में तुमने कमज़ोर कर लिया। तो शेक्सपियर की तरह लिखने के लिए एंड में यहाँ पर वो कंक्लूड करते हुए बोलती है कि शेक्सपियर की तरह लिखने के लिए वुमेन को पहले शेक्सपियर की तरह फ्री होना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों इस पूरे ऐसे का नाम है Room of One's own, अपना एक अलग कमरा। चिंताओं से ऊपर उठकर खुद को पहले फ्री करना पड़ेगा, फिर ही कुछ अच्छा लिख सकते हो।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वर्क समझ में आया होगा दोस्तों। अब वैसे इस ऐसे पर, इस चैप्टर पर मेरी भी कुछ राय है जो हम किसी और दिन डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।